हलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आज बनाने जारी हूं बेबी सूट जिसे बनाने के लिए देखिए मैंने 10 नंबर्स अलाई लिए हुई है और देखिए यहां पे मैंने इसको 46 फंदे से स्टार्ट किया है और देखिए यहां पे डोरी भी डाली है मैंने और यह पॉम पॉम यहां से यह बन्द जाएगी बेबी के पैर में तो इदर उदर नहीं होएगी आप देखिए सबसे पहले मैंने इसमें फंदे डाल ले हैं 46 फंदे डाले हैं यहां पे मैंने और हम इसे उल्टा-उल्टा बनेंगे ऐसे दोनों तरफ से बॉडर बनाऊंगी यहां पे मैं इस इसी तरीके से उल्टे तरफ से इसदो हम बनेंगे तो देखिए यहां पे मैं चार पिर बनाऊंगी चार गांत इस टरता जाएंगे और बूल को पीछए एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, इस तरीके से इस रो को बनाना है, एक उल्टा और एक सीधा, पूरी रो ऐसे ही बुनेगे। कि बूल को अपने तरफ करते जाएंगे एक फंदा सीधा और एक उल्टा कि ऐसे ही पूरी रोप बना लेंगे कि बूल रोप बना लेंगे याएंगे एक बना ले खके उल्टा मेंगे जाएंगे यह देखिए लाश्ट तक मैंने इसको बना लिया एक उल्टा और एक सीधा आप देखिए इसको पलट लेंगे आप यहां से उल्टे तरफ से जो सीधा फंदा है उसको मैंने ऐसे बनाया बापस भूल अपने तरफ उल्टा ऐसे बनाया आप देखिए यहां से जो सीधा फंदा है उसको हम एक रो नीचे से बनाएंगे बैसे यहां से बनाते हैं हम एक रो नीचे से बनाएंगे यहां पर डिजाइन डालेंगे ऐसे बूल को अपने तरफ उल्टा फंदा जैसे बनता है बैसे ही बना लेंगे बूल को पीछे यहां स एक रो नीचे से इसको बापस एक उल्टा यहां से एक रो नीचे से इसको बनाएंगे बूल को अपने तरफ ऐसे इस रो को ऐसे ही बनाएंगे देखिए यहां से देखिए इस तरह से बनाते हैं लेकिन हम यहां से बना रहे हैं एक रो नीचे से तो इसको ऐसे ही बना लेते हैं पूरी रो आप देखिए राइट राइट आ गए हैं थड़ रो इस रिजैन की यहां से आप देखिए इसको हम उतार लेंगे बूल को अपने तरफ उल्टा फंदा जैसे बना रहे हैं बैसे ही बनाएंगे बूल को पीछे करेंगे सीधा फंदा जो है उसको हम एक रो नीचे से बनाएंगे देखिए यहां से आप देख सकते हैं यहां से बनाएंगे हैं इस तरीके से बूल को अपने तरफ करेंगे उल्टा फंदा बना लेंगे बूल को पीछे और देखिए यहां से बूल को अपने अत्रब एक खंद्धा वड़ता, एक खंद्धा, सीधा वाला एक रो नीचे से बुनेंगे इदे बेखे इस तरह से इस रो को complete करेंगे उल्टी रो में भी इसी तरीके से बुनेंगे जो सीधा होगा उसको हम एक रो नीचे से बुनेंगे उल्टा जैसे बुनते हैं बैसे ही बुनेंगे यह देखें यह देखे। आप देखिया ही आप ईलटी तरफ आ गए है, तो यहां से हम एक फंदा उतार लेंगे बूल को अपने तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा जैसे बनाते हैं वैसे ही एक सीधा वाला फंदा एक रो नीचे से ऐसे बूल को अपने तरफ एक फंदा उल्टा बूल को इधर यह देखिए इसको एक रो नीचे से बुनेंगे सीधे वाले फंदे को फिर से अपने तरफ, इस तरीके से, सीधे फंदे को एक रो नीचे से बनाएंगे, उल्टा फंदा जैसे बुनते हैं बैसे ही बुन लेंगे, सीधे वाले को एक रो नीचे से, ये देखे़, इस तरह से, और अब ये बिल्जैन की चोथी रो है, इसी तरीके से मैं यहाँ पर 16 रो बनाओंगे एगा यहांपर मैंने 6 रो बनाकर कंप्रेटत कर ली यह कंप्रेट करेंगे 124 पास 6 7 और यह 8 और को डो रो में ये इस तरह कि चाहिए एक य New आती है तो 8 होगई तो आट डों इने 16 हो बना लिए हैं आप देखिए यहां से सिद्धे तरफ हों में यहां से पूरी रह उल्टा बोंते हुए अ यह कंप्रीट लाश्ट तक इसको ऐसे ही बुन देंगे। आप देखिए 46 फंदों में से मैं तीन जगे डिवाइड करूँगी। तो देखिए यहां पर मैं 14 फंदे रखऊंगी, 14 फंदे इधर रखऊंगी, 18 फंदे बीच में रखऊंगी। तो देखिए यहां से मैं 14 फंदे पहले बुन नोग, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, यह देखें, आप देखें यहां से अठारा फंदे हम दो काईब करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, यह देखें, नो बार मैंने दो काईब किया, नो दुनिया ठारे, आप यहां से इधर के चावदा फंदे हम ऐसे ही बनेंगे, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, और यह चावदे, इधर से पलट लेंगे, इस रो को हम उल्टा बना लेंगे, एक बंदा उतार लेंगे, बूल अपने तरफ, और यहां से उल्टा बुनते हुए, सभी बंदे कम्प्लीट करूँ आप देखिए यहां से सीधे तरफ से में 16 फंदे बुनोंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंदरे, सोले, आप देखिए यहां पर दो का एक, एक बार किया, और बापस, एक बार और और करतेंगे, अब इसके बाद इधर के फंदे, सोले, उल्टे बनाते हुए, मैं कम्प्लीट करूँगी, यह रो कम्प्लीट कर लेते, आप देखिए, उल्टी रो पूरी, उल्टी बुनते हुए, कम्प्लीट करेंगे, अब कोई फंदा नहीं घटाऊंगी, ना बॉडर आप अपने हैसाब से कम जादा भी कर सकते, यह देखिए, यहां से मैंने यह रो बना ले हैं, प्रोडल मेरे पास एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आठमी रो, उल्टे साइड हुए, और यहां से हम सभी बंदे बंद कर देंगे, इस तरी के से, तुमे कर लेती हूं इनको, इस तरह इस मैंने सभी बंदे बंद कर दिये, आप देखिए हम इसको, जो सीरा धरफ है, उसको में ऐसे फोल्ड करके, यहां से लेके, यहां तक और यहां तक ऐसे सिले, यह देखिए इस तरह से, इसको मिलाते हुए चलते जाना है इस तरीके से यहां तक सिल्विया इसको आप देखिये यहां तक इसको यहां पर इसको पक कर देंगे अरह को आप देखिये इसम इन दॉरी लगाओंगी तो इसके लिए देखिये मैंने इक पॉम-पॉम बनाया जो मैंने इसमें टक कर लिया और दोरी में चैन बनाके कंप्लीट करूँगे ऐसे क्रोसिया से तरीके से अ जितनी बड़ी आपको चाहिए, बेवी के फ्यर के एकॉर्डिंग इसको आप रख लीजिए, तो मैं ऐसे ही इसको बना लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखे इस तरह से मैंने डोरी बना ली है, अब देखे थोड़ा सा इसको लंबा कट करेंगे धागे को क्योंकि मुझे इसी से पूम-पूम टांक ना है इसमें, तो देखे पूम-पूम बनाने के लिए मैं एक फोर देऊंगी, ये देखे, तो मैं यहां से इसको ऐसे देखे, यहां से रख लिया इसको, और ऐसे इसमें लपेटते हुए इसमें बनाओ, ये देखे, इस तरीके स मैंने इसमेन लपेड इलिया आप देखिए इसको हम कठ कर देंगे यहां से ओर निए इस तरह से और किसके सेंटर में से इधर से निकालेंगे कékड़ से दरि thriving निकाल लिया इस दागे को और इस वाले को देखे जो यहां से है अब हम इसको इससे नॉट लगाएंगे तो इसके लगानी है नॉट ताकि लूज ना हो बाद में पॉमपम लूज ना पड़े इस तरीके से एक बार और आप चाहें तो मजबूत कर सकते हैं इसको इसमें से निकाल लिया अब हम यहां से इसे कट करेंगे बराबर कट कर देंगे इसको इसे करके थोड़ा सा बराबर हो करेंगे चारो तरब से इसको क्लियर कर देंगे इसे कहीं भी लगेगा तो वहां से आपको इसी तरीके से मिला देना है तो एक दाम से यह क्लियर हो जाएगा और अच्छा भी लगएगा फिर से देखिए एक बार करेंगे इसको जहां भी मुझे लगेगा वहां से हम इसे और थोड़ा सा कट करेंगे इस तरह से यह आप देखिए इसमें मैंने यह डोरी में दहगा डाल लिया है ऐसे जो रखा था मैंने आप देखिए साइड से इसमें रखोंगी आप चाहिए तो सेंटर में भी रख सकते हैं तो देखिए यहां से मैं एक दो तीन को छोड़ दोंगी और एक दो तीन ऊपर यहां से ऐसे थोड़ा सा इसको ऐसे डालते जाएंगे एक इड़के इस्तरे समेने इंगा जप यहांपे ताल या बढ़के इसको हम इसीमे एजे एड़के इड़के इसको हम इसीमे इसे कि यहां से इसको थोड़ा भी करके और यहां से हम वापस इसमें ऐसे मजबूत करेंगे ताकि यह निकले नहीं देखिए एक बार और और यहां पर देखिए इसमें हम एक नोट लगाएंगे ताकि यहां से रागा खुले नहीं अब हम इसको कट कर देंगे और देखिए जो इसमें रागे निकल गए हैं इसको हम ऐसे करके वापस मिला देंगे क्योंकि मैंना स्वी धागा से इसको टक किया है तो इसलिए तो यह क्लियर हो जाएगा यह देखिए इस तरीके से